कि गाइस बॉल बैरिंग का कोई झमेला नहीं आएगा, नॉइस का वगैरह का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ढक वगैरह पक चक्का प्ले वगैरह ये सब का कोई चीज़ का प्रॉब्लम नहीं आएगा। सो गाइस साइकिल का व्हील में बैरिंग लगाना सही है या फिर नहीं है गाइस? जैसा कि देख पा रहे हैं ये व्हील का जो Hub है गाइस, इसमें आपका वायरिंग लगा हुआ है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और ये जैसा कि आप व्हील देख पा रहे हैं गाइस, तो इसका जो व्हील का Hub है गाइस, इसमें आपका जो है नॉन बैरिंग है गाइस, ये आपका बॉल बैरिंग वाला Hub है इसमें, ठीक है गाइस। तो दोनों का ही हम आपको जो है टेस्ट करके दिखाएंगे, बैरिंग वाला व्हील साइकिल के लिए सही है या फिर बॉल बैरिंग वाला ही साइकिल के लिए सही रहेगा। सो गाइस तो जैसा कि देख पा रहे हैं, एक हमारे पास देसी 20 इंच लेडीज साइकिल है, एक हमारे पास देसी 20 इंच जेंट्स साइकिल है। देसी 20 इंच का जो जेंट्स साइकिल है गाइस, इसमें आपका जो है बॉल बैरिंग वाला ही है, इसमें आपका बैरिंग लगा हुआ नहीं है गाइस व्हील में। लेकिन गाइस जो देसी साइकिल है गाइस, लेडीज साइकिल 20 इंच का, इसमें देखिए गाइस आपको फ्रंट एंड रियर दोनों में ही इसका आपको जो है गाइस बैरिंग लगा हुआ है Hub में। देखिए मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, जैसा कि गाइस आप देख पा रहे हैं Hub में देखिए बैरिंग लगा हुआ है, ठीक है गाइस। ये आपका फ्रंट Hub हो गया, अब आपको हम रियर Hub दिखाते हैं। जैसा कि गाइस आप रियर Hub देख पा रहे हैं, इसमें भी देखिए आपका बैरिंग लगा हुआ है। सो गाइस साइकिल का व्हील में जो अलग से बैरिंग लगाया जाता है, क्या वो सक्सेस है, सही है, सही रहता है? तो आज की इस वीडियो में हम आप लोग को वही चीज़ बताने वाले हैं गाइस कि बॉल वायरिंग वाला व्हील सही रहेगा या फिर बैरिंग वाला व्हील सही रहेगा साइकिल में, जो अलग से इंस्टॉल किया जाता है बैरिंग साइकिल का व्हील में। सो गाइस सबसे पहले दोनों ही व्हील का परफॉर्मेंस चेक करते हैं गाइस, बॉल बैरिंग वाला और बैरिंग वाला। उसके बाद आप लोग को बताएंगे साइकिल का Hub में अलग से बैरिंग इंस्टॉल करना सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा, और सही रहेगा भी तो किस वजह से रहेगा, कैसे रहेगा, सारा चीज़ आज हम इस वीडियो में क्लियर किए हैं ताकि आप लोग का कोई भी ऐसा प्रॉब्लम ना हो, फ्यूचर में भी ना हो। तो चलिए व्हील का परफॉर्मेंस चेक करते हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं दोनों व्हील है हमारे पास, फ्रंट व्हील है, ठीक है गाइस। तो फ्रंट व्हील में ही हम आप लोग को परफॉर्मेंस चेक करके दिखा देते हैं कि किस तरह का परफॉर्म कर रहा है दोनों ही व्हील, बॉल बैरिंग वाला और बैरिंग वाला। तो गाइस इसका जो ब्रेक है गाइस, ब्रेक को हम सही से सेटिंग कर लिए हैं। ब्रेक में ना अदर कहीं पर भी कोई टच वगैरह ऐसा कुछ नहीं करेगा, व्हील एकदम स्टेड में घूमते रहेगा, ठीक है गाइस। तो चलिए एक बार में व्हील को घुमाते हैं और परफॉर्मेंस आप लोग को चेक करके दिखाते हैं एकदम। सो गाइस दोनों ही व्हील को हम पकड़ लिए हैं और एक झटका में घुमाएंगे गाइस। सो गाइस जैसा कि देखे हम एक झटका में व्हील को घुमाए। अब चलिए दोनों का परफॉर्मेंस देखते हैं, बैरिंग वाला और बॉल बैरिंग वाला का। उसके बाद आप लोग को आगे बताते हैं। सो गाइस परफॉर्मेंस जैसा कि आप देख पा रहे हैं गाइस, बॉल बैरिंग वाला जो व्हील है गाइस ये आपका धीमा हो चुका है, लेकिन बैरिंग वाला गाइस अभी भी घूम रहा है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और देखिए गाइस बॉल बैरिंग वाला आपका रुक गया है और बैरिंग वाला देखिए अभी तक आपका घूम रहा है। सो गाइस तो आप चलिए हम आप लोग को बताते हैं। सो गाइस बताना चाहेंगे ball bearing के मुकाबले बैरिंग वाला जो है गाइस व्हील सबसे ज़्यादा बेस्ट है गाइस। जैसा कि परफॉर्मेंस आप लोग देख ही लिए हैं, हम अच्छे से दिखा दिए हैं आप लोगों को, वीडियो को कहीं पर भी कट नहीं किए हैं। लेकिन गाइस एक चीज़ आप लोग को बताना चाहेंगे, हम अपना साइकिल का व्हील में बैरिंग कैसे फिट कर सकें, तो इस पर हम डेडिकेट वीडियो बना चुके हैं, जो कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, हमारे उस वीडियो को जा करके आप देख सकते हैं। अगर आप बैरिंग Hub में सही से नहीं फिट कर पाते हैं तो इसमें आपका प्रॉब्लम आ सकता है। व्हील जो है गाइस आपका प्ले बताएगा। अगर आप बैरिंग सही से साइकिल में नहीं फिट कर पाते हैं तब ये प्रॉब्लम होगा। लेकिन गाइस अगर आप बैरिंग अपना साइकिल का Hub में सही से फिट कर लेते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा गाइस। आसानी से गाइस साइकिल आपका चलेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और इन फ्यूचर अगर बैरिंग ख़राब भी होता है तो आप आसानी से बैरिंग को चेंज भी कर सकते हैं गाइस, क्योंकि हम ए टू जेड उस वीडियो में बताए हैं तो आसानी से आप कर सकते हैं। लेकिन गाइस बैरिंग एकदम सही से फिट होना चाहिए। और गाइस अगर हम बात करेंगे बॉल बैरिंग का, तो गाइस तो ये आपका जो है बॉल बैरिंग सबसे ज़्यादा बेस्ट है गाइस, क्योंकि ये जो है आपका चलते हुए आ रहा है और चलते हुए जाएगा। अगर गाइस भविष्य में अगर बैरिंग वाला Hub आता है तो सभी साइकिल में आपको जो है बैरिंग दिखेगा Hub में लगा हुआ गाइस, फ्रंट एंड रियर दोनों में ही गाइस। तो अभी के लिए फ़िलहाल जो है गाइस अगर आप अपना साइकिल का स्पीड को बढ़ाना चाहते हैं, स्मूथनेस और ज़्यादा बेस्ट करना चाहते हैं अपना साइकिल का, तो आप बैरिंग फिट कर सकते हैं गाइस, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, आसानी से फिट हो जाएगा गाइस, क्योंकि हम ए टू जेड बताए हुए हैं। और भी वीडियो आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा गाइस, आप वो सबको भी देख सकते हैं और मेरा वीडियो को भी देख सकते हैं और अंदाज़ा लगा करके आप अपना साइकिल का Hub में बैरिंग फिट कर सकते हैं, जो कि कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। परफॉर्मेंस के मुकाबले हम बताना चाहेंगे गाइस बैरिंग सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा व्हील में गाइस, अगर इंस्टॉल हो जाता है तो, अगर आप कर लेते हैं अपना साइकिल में, क्योंकि गाइस बॉल बैरिंग का कोई झमेला नहीं आएगा, नॉइस का वगैरह का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ढक वगैरह पक चक्का प्ले वगैरह इस सब का कोई चीज़ का प्रॉब्लम नहीं आएगा अगर आप अपना साइकिल का Hub में बैरिंग फिट कर लेते हैं। और इससे क्या होगा गाइस कि साइकिल का चाल भी आपका सबसे ज़्यादा बेस्ट हो जाएगा, स्मूथ हो जाएगा और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन गाइस बॉल बैरिंग वाला मैं बताना चाहेंगे, कभी चक्का प्ले होगा तो कभी बॉल बैरिंग का नॉइस का प्रॉब्लम आएगा, बॉल बैरिंग से कभी कप खराब होगा, कभी बैरिंग खराब होगा, कभी गोली खराब होगा, आपको चेंज करवाना पड़ेगा इस, जो कि हर छः महीना में करवाना पड़ता है बॉल बैरिंग चेंज व्हील का गाइस साइकिल का, चाहे देसी बाईस इंच का साइकिल हो या फिर बीस इंच का साइकिल हो या फिर अदर कोई भी साइकिल हो गाइस। अगर आप अपना साइकिल का व्हील में बैरिंग फिट कर लेते हैं तो ये प्रॉब्लम से आप बचेंगे और आपका साइकिल का स्पीड तो बढ़ेगा ही, साथ में आपका साइकिल बहुत ज़्यादा स्मूथनेस हो जाएगा, यानी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बेस्ट हो जाएगा आपका साइकिल का, साइकिल चलाने का कुछ मज़ा ही कुछ अलग आ जाएगा इसके वजह से गाइस। जैसा कि गाइस ये साइकिल का व्हील में हम आपको बता दें फ्रंट एंड रियर में आप बैरिंग लगा सकते हैं, लेकिन गाइस आ जाता है बॉटम ब्रैकेट की बारी। बॉटम ब्रैकेट में भी किस तरह से बैरिंग फिट होगा गाइस, इस पर भी हम वीडियो बना चुके हैं, वो वीडियो का भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो भी वीडियो को देख करके आप बॉटम ब्रैकेट में भी लगा सकते हैं। जो कि गाइस चेन उतरने का अगर प्रॉब्लम होता था गाइस तो चेन उतरने का प्रॉब्लम नहीं आएगा, पैडलिंग आपका बहुत ज़्यादा स्मूथ और फाइन हो जाएगा गाइस, क्योंकि बॉल बैरिंग जो होता है गाइस कुछ दिन के बाद चलने के बाद प्ले हो जाता है, ढक हो जाता है, तो उसके वजह से जो है ये जो गियर आप देख रहे हैं इसका अलाइनमेंट थोड़ा सा प्रॉब्लम आ जाता है, उसकी वजह से चेन ज़्यादा लूज हो जाने के बाद गिरता है गाइस। तो जैसा कि ये साइकिल आप देख पा रहे हैं इसमें भी आपका बॉटम ब्रैकेट में बैरिंग फिट किया हुआ है गाइस, जो कि आपका चेन भी लूज है जैसा कि देख पा रहे हैं, और कितना स्पीड में साइकिल चलता है चेन उतरने का प्रॉब्लम जल्दी नहीं आता है। हालांकि चेन जो है उतरता है गाइस, वो आपको चेन लूज होने के बाद चेन उतरबे करेगा, लेकिन गाइस इसमें आपको बहुत ही कम उतरता है, ज़्यादा नहीं उतरता है। इसके लिए अगर आप बॉटम ब्रैकेट में बैरिंग लगा लेते हैं, चाल में तो फर्क आएगा ही आएगा, साइकिल तो आपका बहुत ही ज़्यादा बेस्ट और स्मूथ चलने लगेगा। सो गाइस मैं आशा करता हूँ आप लोग को अच्छे से बता दिया हूँ कि साइकिल का व्हील में बैरिंग लगाना सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा या फिर बॉल बैरिंग लगाना सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा। सो गाइस अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, प्यारा सा एक लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके अदर दोस्तों को शेयर करें, क्योंकि अदर दोस्तों को भी काम में आने वाला वीडियो।